मैं तो अपने रास्टे पर चली रहा था पर अचानक मेरे रियर व्यू मिरर पर दो लाइट्स चमकती देखी तब मुझे ऐसास हुआ कि मैं नो पारकिंग पर खड़ा था फिर पारकिंग टिकेट मिली इस बार पूट मिला बड़ा सा मेटल टायर क्लैंप जिससे निकालना ना मुम्किन है सही समझी तो लोकल पुलिस ने अपना फर्स निभाया और जैसे ही वो वहाँ से दूर चले गए तब ही मैंने अपने उस नई शाइनी शू को निकाल कर फैक दिया पता नहीं तुम कभी सुधरोगे भी या नहीं तुम तो जानती हो आर्जी क्लिफ जंपर से जो टकराएगा वो बाद में पच्टाएगा लगता है तुम आटोबोट का रूल नंबर वान भूल रहे हो किसी की नजरों में ना आना अब क्या करूँ इतनी सुनसान जगे पर एनजॉन को ढूणते ढूणते बोर हो गया था अब तो मैं डिसेप्टिकॉंस को मिस्स करने लगा तुम बहाने बनाने में माहिर हो हम जब भी ट्रावल करते हैं अकेले ही होते हैं क्लिफ मुझे सिगनल मिल रहा है बैक अप चाहिए? इसेप्टिकॉंस इसेप्टिकॉंस आरसे अब मुझे बैक अप की जरूरत है अच्छा वार था इसका जवाब और जोरदार मिलेगा आरसे टो आप्टिमस दुश्मन लौट आया है प्लिफ की जान खत्रे में है समझ गया राचिट तुम्हारे पास क्लिफ जंपर की लोकेशन है मुझे उसका सिगनल मिल रहा है आप्टिमस लेकिन हमारी टीम वहां से कोसो दूर है और से बॉलक हैड बंबल बे अपने अपने बेस पर लौटो आप्लिफ की मदद के लिए पहुँचो मुझ से जो टकराएगा बहुत पच्टाएगा अब तो इनरचान से भी कीमती चीज मिल गई स्टार्स्क्रीम अर्ज से बात मिले तो तुम्हारा बॉस कहा है बोल जाओ से मैं अपनी मर्जी का मालिक हूँ कुछ और पूछना है पहुछना हम झा भी करQuéज हें पहु मुछ झाओ अउनों का मुछनाएगा झाओ द hoo किणा है हें मुछना है यहां पर तो काफी एनर्जॉन है तीन साल में पहली बार डिस्प्टिकॉन सा हरकत में आये हैं? शायद पहले भी आये हूँ अगर वो एनर्जॉन के तलाश में हैं तो इसका मतलब वो लोटने वाला है नहीं राचेट तो मुसके पुजेशन ट्रैक कर सकते हो नहीं क्लिफ चंपा का सिग्नल आफ लाइन हो चुका है साउंड वेव क्या बात है? तुम तो पहाने बनाने में माहिर हो हम जब भी ट्रावल करते हैं अकेली ही होते हैं क्लिफ इसका नाम आरसी है ना जब मौका मिल ही रहा है तो क्यों ना एक और और आटो बाट का शिकार किया जाए इनसानों के लिए और हमारे बहादुर दोस्त की गुर्बानी के लिए पारसी क्लिफ जा चुका है यहां पर अफसोस मनाने से कोई फाइदा नहीं इसलिए बुरा मत मानना पर मैं इनसानों को सुरक्षित रखने का अपना फर्ज निभाने जा रही हूँ आप्टिमस इनसानों की मदद करने का मतलब है कई और जानों को खोना तुम्हारी बात याद रखूँगा वेल्कम तु के और ड्राइवन जहां की पैटी नॉक आउट कर देती है बताइए अपका ओर्डर क्या है तो सुपर कॉम्बो और फ्राइज ठीक है कॉम्बो एक्स्टर फ्राइज और कुछ आईए हां एक सला चाहिए थी मुझे तुम्हारी जैसे ओसम जॉब कैसे मिल सकत आपका ओर्डर रेडी है चाहिए तो ले जी और अगर मेरी जॉब इतनी अच्छी लगती है तो वो भी कर लीजे कितना हुआ फाइफ फिफिटी नाइन सर विंडो पर पे कीजिए उसके पैसे मुझे देने पढ़ेंगे च्विंज अराम कर लो सेडी है मॉम हाँ अभी फ्रीवाँ नहीं मैं डांस पर नहीं जा रहा है पिशली बार के एक्सपीरियंस के मुताबिक डांस में मेरा कोई चांस नहीं है क्या संभल कर हूं सेरियूसली यह जैस पर है मॉम मुझे मिल जाओ तो लाइफ बन जाए वहाँ कई महीनों की सेलरी खर्च होगे लेकिन एक दिन मैं तुम जैसी बाइक खरीद कराऊंगा क्या तुम अपनी मोटर साइकल से बात करे हो मेरी मोटर सैकल? i mean मेरी है विरन मैं अकłe बात नहीं कर रहा था लेकिन तुम से बात कर रहा हूं कैसी हो Sierea? कभी राइट पर जाने का मूड हो तो बताना बात करें हैं दुम मेरा नाम रेजंगे है हम होम रूम में साथ हो थे, मैं जैक हूँ, जैक डार्बी आगए कसकर्क पकड़े रहो, यह कौन बोला कमांड रिस्टर स्क्रीन, ठागिट मिल गया है, उसके साथ एक इनसान है, एक लड़का तो लोग को खक्म कर दो तुम हो क्या? तुम्हें जानने की जरूरत नहीं, मेरे बारे में किसी को बताया तो घर आकर मारूँगी वह फिर आ गए अरे मैं तो उसे चांदा तक नहीं जादी बैठो वह वो लोग हम पर हमला क्यों कर रहे हैं? हम कहकर दोस्ती मत बढ़ाओ, और वो इनसान नहीं है यह तुम्हारा दोस्त है? यहारा फ्रामिली मेंबर है तुम्हारा यहारा वोव वोव काश ये कुछ सपना हो अप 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 बस बहुत हुआ तमाशा अप यह यह सब क्या है बोलती हुई काश जो रोबोट भी बन सकती है यह फिर ठीक इसका उल्टा यह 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 प्लफ के नाम आखरो जाओ हँआ उर उर वह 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कोई बात नहीं होता है उसे छोड़ दो प्लीज अगलत टाइमिंग कमाँ जल्दी भागो बाग तेरा हो भाग तेरा हो थेंक यू मुढ कर मत देखना हम सबना तो नहीं देख रहे हैं और उसके बारे में जानना भी नहीं चाहता पहले किसको दूल चता हूं देर से क्यूं आए ट्राफिक था अगर उस इंसान ने मेरा ध्यान न भटकाया होता इंसान दो लड़के दूसरा वाला शायद लड़ाई के दौरान ही सामने आया मुझे याद नहीं मैं उस वक्त बहुत बिजी थी अगर हम डिसेप्टिकॉंस के टागेट्स हैं तो वो जिसे भी हमारा साथ ही समझेंगे उसे छोड़ेंगे नहीं राफ हेई देखो जो हुआ उसे हमारे बेची रखना बलकि भूल जाओ जो हुआ जैक यह पर से आगए यह हमें अंदर बुला रहे हैं नहीं सिर्फ मुझे तुम्हें कैसे बता चला इसे ने कहा क्या तुम्हारी राइड वो है देखो मुझे नहीं लगता ऐसा करना कैसे हो तुम सुनो रुको कमाल की बाइक है मॉम डैड भीना इग्लोर रिलाक्स मैं तुमसे सिर्फ बात करना चाहती हूँ तुम्हारा मदलब तुम और तुम्हारी नई दोस्त देखो तुम्हे कुछ चीजों को समझना होगा नई मैं समझता हूँ समझता हूँ रोबॉट फाइट के बारे मैं किसी जमत कहना अब तुम मेरी एक बात समझ लो मैं बात करने वाली क्रेजी कार से दूर रहना चाहता हूँ क्योंकि मुझे कोई शौक नहीं अपनी जान गवाने का सुनो जैक नाम है न तुम्हारी जान बचाने के लिए ही आप्टिमिस प्राइम ने तुम्हें अपने पास बुलाया है रुको आप्टिमिस कौन तुम पर खत्रा आ सकता है क्योंकि तुम उन चंद लोगों में से हो जिन्होंने हमें देखा है डूड इतना सोच क्या रहे हो चलते हैं न एक और मैं समझा नहीं हम इसे साथ क्यों ले जा रहे हैं रूज यह कह वाँ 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 कुल वाँ वाँ मुझे लगा था सिर्फ दो इंसान थे क्या तुमने सुना नहीं है इंसान मल्टिप्लाई होते हैं मैं हूँ रैफ मैं हूँ मीको तुम कौन हो बल्क हेड तुम भी कार हो मुझे लगता है तुम एक ट्रक हो एक मॉंस्टर ट्रक तुम्हें हेवी मेटल बसं है तुम्हारा बसं कितना होगा तुम्हारे प्लानेट को डिसेप्टिकॉन से बचाने के लिए तुम्हें रोबाट हो तुम्हें बनाया किसने अफ। बस इसी की कमी थी हम सब साइबर्ट्रोन प्लानेट से आए अटॉनमस रोबोटिक ऑगनिजम से हमें आटोबोट्स भी कहते हैं तुम्हारे प्लानेट को डिसेप्टिकॉन से बचाने के लिए यानि वही जोकर्स जिन से कल हमारी जड़प होई थी अच्छा पर वो यहां क्यों आएं अच्छा सवाल है जैक यूं समझ लो कि सदियों से चली आ रही लड़ाई के वज़़ से हमारा प्लानेट बुरी तरहा परबाद हो चुका है लेकिन सब लड़ क्यों रह थे शुरुआत तो हमारे प्लानेट से एनर्जोन के सप्लाई के लिए हुई थी जो हम आटो बार्स का फ्यूल और जिन्दगी दोनों है और डिसेप्टिकॉन्स का भी वो भायंकर लड़ाई सदियों तक चलती रही शुरुआत में मैं उसकी तरफ से लड़ा था जिसे मैं अपने भाई समान मांगता था लेकिन उस लड़ाई ने सारे विश्दे दोड़ दिये और इसलिए मेगाट्रोन रास्ते से भाटक गया क्या आप क्विस खेलने वाले हैं तो फिर मेगाट्रोन का या फिर सब का हम से क्या लेना देना Megatron के बारे में काफी अरसे से किसी ने ना कुछ सुना ना कुछ देखा लेकिन अगर वो लौट कर आता है जसका मुझे डर है तो हर तरफ बरबादी होगी वो ट्रांसमिशन स्पेस में बहुत दूर से आ रहे है मैं बेकार में इतना अनर्जान खर्च नहीं करना चाता साउंड वेव ये खबर पक्की तो है ना फिर ट्रांसमिशन के कोडिनेट्स को रेकार्ड करो और स्पेस प्रिच को एक्टिवेट करो इसक्टेकोंस मैं लोटाया हूँ कर दो